Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Bhuni Mutton kaleji, जो कि बहुत टेस्टी बनती है और बकरा Eid Special है। तो इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ किलो कलेजी, जो कि मटन की है, और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने का तरीका मैंने आपको अपने चैनल पर बता रखा है कि कलेजी को कैसे वॉश करते हैं। अगर आपको देखना हो तो वो आप देख सकते हैं जाकर। और यहाँ पर मैंने कुछ मसाले लिए हैं, जिसमें से मैंने लिया है एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है नमक, डेढ़ चम्मच लिया है लाल मिर्च, एक, एक से डेढ़ चम्मच लिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये सारे मसाले हमारे हो गए हैं, तो इसको हमें साइड पर रख देना है। और अब हमने बता रहे हैं, यहाँ पर हमने लिया है सौ ग्राम दही, जो कि पानी नहीं होना चाहिए दही के अंदर बिल्कुल भी। और कसूरी मेथी ले लिए एक बड़ा चम्मच, और यहाँ पर तीन प्याज ली थी मैंने मीडियम साइज़ की, उनको बारीक कट करना है। बारीक कट ज़रूर करना है क्योंकि इनको फ्राई करने में आसानी हो जाती है। तो चले आए हम अब कलेजी बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 200 ग्राम जो लिया था तेल ले लिया था, उसको अच्छे से मैंने गर्म किया था। गर्म करने के बाद जब इसकी स्मेल निकल जाए, सरसों के ऑयल में बनाया है मैंने, ये हेल्दी होता है। और अब हमें इसके अंदर ऐड कर देना है प्याज, जो हमने बारीक कट कर कर रखी थी। इसको हमें क्या करना है कि सॉफ्ट कर लेना है। ज़्यादा हमें यहाँ पर डार्क नहीं करनी होती है प्याज। मीडियम टू लो फ्लेम रखी है मैंने गैस की, और इसको हमने इतना सॉफ्ट किया है, आपको दिख रहा होगा। तो अब हमें इसके अंदर कलेजी ऐड कर देनी है, जो कि हमने धोकर अच्छे से रख ली थी, और इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं था। पानी नहीं होना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी कलेजी के अंदर से पानी रिलीज़ होता है, तो इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। इसको हमने भून लिया है और अब हमें यहाँ पर आ, सारे मसाले ऐड कर देना है, लहसुन अदरक का पेस्ट भी ऐड कर देना है, सभी चीज़ें, और साथ में हमने दही भी ऐड कर देना है। दही के और मसालों के साथ हमें इसको थोड़ा सा भूनना है दो से चार मिनट के लिए, ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं और इनके अंदर थोड़ा थोड़ा ऑयल भी आने लगेगा। तो जब हमारे मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे कलेजी में, तब हमें इसको इसकी जो है लिड लगा देनी है। तो पहले तो मैं इसको अच्छे से चला रही हूँ। तो ये देखें ये अच्छे से पकने लगी है। मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें इसकी लिड लगा लेनी है। तो इसको हमने पंद्रह मिनट पकाया है अच्छे से, और ये देखें ये बिल्कुल गल चुका है। इसका जो ऑयल है वो भी सरफेस पर आ गया है। तो जो कलेजी है वो बिल्कुल बहुत इजी तरीका मैंने आपको बताया है बनाने का, इजीली ये बन जाती है। और अब बस हमें क्या करना है, फ्लेम को हाई कर देना है और कलेजी को अच्छे से भून लेना है और इसमें कसूरी मेथी ऐड कर देनी है। कसूरी मेथी से इसकी स्मेल अच्छे से आ जाती है, तो कसूरी मेथी आप ज़रूर यहाँ पर ऐड करें और इसको अच्छे से मिक्स कर दें। कसूरी मेथी ऑप्शनल भी है, अगर आपको इसकी स्मेल पसंद ना आए तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे पसंद है तो मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड की है। अब मुझे यहाँ पर इसको अच्छे से भून लेना है और इसका जब तक ऑयल सरफेस पर नहीं आ जाता तो हमें इसको यहाँ पर भूनना है।
दस से पंद्रह मिनट मैंने इसको अच्छे से भून लिया है बिल्कुल, और इसका जो ऑयल है वो सरफेस पर आ चुका है। अब मैंने इसको सर्व किया है तो देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी कलेजी बनकर रेडी है। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट।